Hello everyone, welcome all you to Study Endeavour channel. Study Endeavour channel में आप सभी का स्वागत है। आज है 23 June 2020, जहां पे हम UPSC prelims quiz को डिस्कस करेंगे। जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास कोडुमन्नल के बारे में है। कोडुमंडल रिसेंटली न्यूज़ में था, एक इम्पॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है। आपको बताना है कि ये कहाँ लोकेटेड है। तो पहला ऑप्शन है आपके पास केरला, पुडुचेरी, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश। इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि which one is correct. I hope अभी तक आपने आंसर दे भी दिया होगा। और गाइज अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ जो टेलीग्राम का जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा और साथ-साथ इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए जो इसका आंसर होगा, इसका जो आंसर होगा वो सी होगा, Tamil Nadu is the right answer. Kodumannal जो एक्सकेवेशन साइट है या आर्कियोलॉजिकल साइट है ये तमिलनाडु में। रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए था, जो state department of archaeological Chennai है इसने आइडेंटिफाई किया है 250 chain circle from the Kodumannal excavation site in the Tamil Nadu. Okay, अब देखिए जो ये कोडुमन्नल है ये इम्पोर्टेंट है और ये देख लीजिए कि ये इरोड डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु में है। ये इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट इसलिए भी है क्योंकि ये north bank of the Noyyal river पे है। आपको पता है कि जो नॉयल रिवर है ये कावेरी की एक ट्रिब्यूटरी भी है। ओके, क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे माउंट मेरापी के बारे में बताया गया है। तो माउंट मेरापी रिसेंटली न्यूज़ में था, आपको बताना कि ये कहाँ लोकेटेड है। ओके, आपके पास ऑप्शन इस तरीके से दिए गए हैं, United State of America, Philippines, Solomon Island या इंडोनेशिया। ओके, तो आपको बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए जो इसमें से जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा Indonesia. Mount Merapi recently news में भी था और बहुत बार ये न्यूज़ में रहता है, इसलिए आपको पता भी होना चाहिए था इंडोनेशिया में माउंट मेरापी। देखिए इंडोनेशिया माउंट मेरापी है one of the world most active volcano है जो इरप्टेड हुआ है ट्वाइस इन अ डे में। ठीक है, एक दिन में दो बार इरप्ट हुआ है। और माउंट मेरापी के साथ साथ एक इम्पॉर्टेंट दूसरा वॉल्केनो भी है, एक्टिव वॉल्केनो। आपको उसको नाम बताने कि इंडोनेशिया में एक इम्पॉर्टेंट एक्टिव वॉल्केनो दूसरा भी, उसका नाम क्या है ये बताना है आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि जो इंडोनेशिया में फ्रिक्वेंट एक्टिव वॉल्केनो इसलिए भी देखने को मिलते हैं क्योंकि जो इंडोनेशिया है वो है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर की साइड पे। ओके, और जिसके कारण क्या होता है प्लेट, प्लेट टेक्टोनिक के कोलिजन की वजह से वॉल्केनो की एक्टिविटीज़ वहाँ पे होती रहती हैं या फ्रिक्वेंट अर्थक्वेक आपको देखने को मिलेंगे। ओके, ज़रूर बताइएगा कि दूसरा जो एक्टिव वॉल्केनो वो कौन सा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, आपको हिंट बता देता हूँ, वो सुमात्रा ओके और जावा आइलैंड के ठीक बीच में है। ओके, अब क्वेश्चन नंबर 3 के बारे में यहाँ पे बताया गया है, गोल्डन लंगूर के बारे में है। गोल्डन लंगूर के बारे में आपके पास दो स्टेटमेंट दी गई हैं, आपको बताना है कि which one is correct. Okay, यहाँ पे हमेशा ज़रूर पढ़ लीजिएगा कि करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट, या यहाँ कहीं दिया रहता है इनकरेक्ट या करेक्ट। आप हमेशा क्वेश्चन को ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि हमें क्वेश्चन तो आता है but due to the Lack of proper reading of the question, हम उन क्वेश्चन को अच्छे से नहीं कर पाते या गलत कर लेते हैं। तो गोल्डन लंगूर के बारे में दो स्टेटमेंट है। पहली जो स्टेटमेंट है कि जो ये स्पीसीज है ये सिर्फ पाई जाती है only Bhutan and north eastern India में। दूसरी स्टेटमेंट ये है कि जो माउंट हैरियट नेशनल पार्क है is the only protected habit habitat for this species in India. तो आपको बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। ओके, यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन पे नज़र ज़रूर डाल लीजिएगा। ओके, और आपका जो स्कोर होगा उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, देखिए जो पहला स्टेटमेंट है this species occur only in Bhutan and north eastern India, ये बिल्कुल सही है। अब देखिए जो क्वेश्चन होता है वो किस तरीके से सेटअप किया जाता है। अगर आपको पता है कि जो पहला स्टेटमेंट है ये सही है, north eastern India and Bhutan में मिलता है, सिर्फ only Bhutan and north eastern India में मिलता है, तो अगर आप माउंट हैरियट नेशनल पार्क अगर आपको पता है कि ये कहाँ है तो आप इस क्वेश्चन को आस, इस स्टेटमेंट को आसानी से रॉन्ग कर सकते हैं। जो माउंट हैरियट नेशनल पार्क है ये अंडमान एंड निकोबार है, निकोबार में है, और जो माउंट हैरियट है वो अंडमान एंड निकोबार की सेकंड हाईएस्ट पीक है। तो अब आपको ये बताना है कि जो अंडमान एंड निकोबार की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है। ओके, तो अगर आपको पता है कि जो माउंट हैरियट है वो तो अंडमान एंड निकोबार में है, और जो ये गोल्डन लंगूर है वो तो सिर्फ Bhutan and north eastern India में मिलते हैं, तो ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है। ओके, तो ये दूसरा गलत हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा। इस तरीके से इसका जो ऑप्शन है ए सही हो जाएगा। ओके, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन इसके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले जो आईयूसीएन का जो स्टेटस है इसका इंडेंजर्ड है। Okay, only Bhutan and north eastern India की असम, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में भी असम में पाए जाते हैं। ओके, ये जनरली जो ये गोल्डन लंगूर है ये कन्फाइंड है मानस रिवर एंड जो संकोश रिवर है इसके बीच में। अब आपको ये बताना है कि जो संकोश रिवर है वो किन दो स्टेट को डिवाइड करती है। ओके, इसके अलावा ये बता दूं जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे चक्रासील, चक्रासील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये एक ओनली प्रोटेक्टेड हैबिटेट है इंडिया में गोल्डन लंगूर का, और माउंट हैरियट जैसे कि हमने बताया अंडमान एंड निकोबार में। देखिए गोल्डन लंगूर रिसेंटली न्यूज़ में था और बहुत बार न्यूज़ में रहता है, इसलिए आपको इम्पोर्टेंट है इसके बारे में सारी जानकारी याद रखने की। और चक्रासील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपसे अलग से भी पूछा जा सकता है, ये असम में है। ओके, और संकोश रिवर किन दो स्टेट को डिवाइड करती है ये भी आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि consider the following statement with respect to assessment of climate change over the Indian region. Okay, अभी यहाँ पे असेसमेंट हुई है climate change over the Indian region पे, तो इसके बारे में आपके पास दो स्टेटमेंट दी गई, आपको बताना है कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। पहला जो स्टेटमेंट है ये बताता है कि ये इंडिया की फर्स्ट एवर नेशनल फॉरकास्ट है। ओके, जो कि बताएगा कि क्या इम्पैक्ट होगा ग्लोबल वार्मिंग का on Indian subcontinent in coming century. Coming century में जो ग्लोबल वार्मिंग का जो इम्पैक्ट है उस वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे किस तरीके का होगा। ये एक तरीके की नेशनल फोरकास्ट थी। ओके, ये जो assessment of climate change over the Indian region थे। और जो दूसरा स्टेटमेंट है ये बताता है कि जो ये रिपोर्ट है इसको पब्लिश किया गया है ministry of environment forest and climate change. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट। यहाँ पे करेक्ट पूछा गया है तो आपको करेक्ट बताना है। ओके, ध्यान रखिएगा यहाँ पे अगर आपको लग सकता है कि ये फर्स्ट एवर तो नहीं हो सकती या कुछ फर्स्ट एवर नहीं, ये सेकंड दूसरी होगी, सेकंड थर्ड होगी। बट यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे याद रखने की ज़रूरत है आपको कि India's first ever national forecast, ये इंडिया की फर्स्ट नेशनल फोरकास्ट के बारे में पूछ रहा है, वर्ल्ड की नहीं। ओके, तो इस तरीके से आपको बताना है। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इंडिया की फर्स्ट एवर नेशनल फोरकास्ट के बारे में बताना है। तो जो पहला स्टेटमेंट है ये तो बिल्कुल सही है, बट जो दूसरा स्टेटमेंट है ये गलत है। Ministry of environment forest and climate change के द्वारा नहीं बल्कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा ये जो रिपोर्ट है इसको पब्लिश किया गया है। ओके, तो इसमें जो आंसर हो जाएगा ये आपका ओनली ए हो जाएगा। ओके, थोड़ा एक्सप्लेनेशन की और देखते हैं एक्सप्लेनेशन किस तरीके से है इसमें। जो रिसेंटली जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, ओके, इसने पब्लिश करी है assessment of climate change over Indian region. Okay, और इसमें इस इसने बताया कि किस तरीके से आने वाले जो अपकमिंग सेंचुरीज है इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे किस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट हो सकता है। ओके, अब चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे इंटरनेशनल डे ऑफ योगा के बारे में बताया गया है। यूनाइटेड नेशन जो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट है, आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है। ओके, अब यहाँ पे बताया गया है कि जो यूनाइटेड नेशन ने प्रोक्लेम किया था कि twenty first June as the international day of yoga, okay, और योगा मनाया जाएगा, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट जून को इंटरनेशनल डे ऑफ योगा को मनाया जाएगा, यूनाइटेड नेशन ने प्रोक्लेम किया था। ओके, और रेजुलेशन को पास करके इस चीज़ को बताया था। दूसरा जो स्टेटमेंट है यहाँ पे कहा गया है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है एक नोडल मिनिस्ट्री है जो कि ऑब्जर्वेश ऑब्जर्वेशन करती है international day of yoga in India. Okay, तीसरा स्टेटमेंट ये है कि जो इंटरनेशनल डे ऑफ योगा जो 2020 था उसकी जो थीम थी yoga for health, yoga at home. ये तीन स्टेटमेंट आपके पास दी गई है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। ओके, देखिएगा इसमें जो जो करेक्ट है, देखिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष होगी कि नहीं होगी, बट ये सही है, बिल्कुल भी सही है। अब यहाँ पे देख लीजिए ना, आयुष मतलब वाई का मतलब योगा होता है, तो कहीं ना कहीं मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ही तो करेगी, इसकी जो नोडल मिनिस्ट्री होगी वही तो होगी इंटरनेशनल डे ऑफ योगा की। ट्वेंटी फर्स्ट जून तो आपको पता ही है, बट एक चीज़ यहाँ पे मेरे को ये बताइएगा कि जो twenty first June international day of yoga मनाया जाता है, इसको स्टार्ट कब से किया गया था, ये ज़रूर बताइएगा आप। और जो थीम थी, अब कोविड नाइन्टीन के चलते आपको इतना तो पता ही है, योगा हम घर पे ही करेंगे, बाहर तो जाके नहीं करेंगे। तो सिंपल सा स्टेटमेंट है, yoga for health, yoga at home. Okay, तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। इस तरीके से देखिएगा। खैर मुझे तो ये स्टेटमेंट सारे के सारे पता थे, बट मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि किस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं या आपका इंटेलिजेंट जो गेस है उसको लगा के इस तरीके से ऑप्शन को सही या एलिमिनेशन मेथड लगा सकते हैं ताकि आपके जो क्वेश्चन का जो आंसर है वो बिल्कुल सही हो सके। तो इनमें इन तीनों स्टेटमेंट तो यहाँ पे सही है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ओके, और यही चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में दी गई है, आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे हमें जो डेली UPSC prelim quiz है यहाँ पे समाप्त होती है, बट हम आपका सजेशन चाहते हैं कि क्या आप चाहते हैं कि हम क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन से बढ़ाएँ क्वेश्चन को और जो प्रीवियस मंथ के जो करंट अफेयर है उनको भी इसमें इंक्लूड करें। तो प्लीज़ अपनी राय ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि हम क्वेश्चन फाइव से ज़्यादा बढ़ा के क्वेश्चन टेन तक कर सकें। ओके, ताकि जो आपकी प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छे से चल सके। और प्लीज़ हमारे साथ आप बनिए रहिए। ओके, फोर अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी को आपको प्रीलिम्स होना है, तो हमारे साथ बनिए रहिए, ये डेली बेसिस पे आती रहेगी। So thank you, thank you for the day.